हेलो गाइज, RACEVA SEMESTER पे आप लोगों का तहे दिल से बहुत बहुत स्वागत है। बी डबल ई के लेक्चर में आपको स्टार्ट किए थे थ्री फेज सिस्टम। ओके, क्या स्टार्ट हुआ था बेटा? थ्री फेज सिस्टम, और थ्री फेज सिस्टम खत्म भी हो गए थे। कुछ उसमें से टॉपिक बचे हुए हैं। मैंने कहा था थ्री फेज सिस्टम में एक बात आप याद रखेंगे, क्या याद रखेंगे कि जो थ्री फेज, थ्री फेज जो सिस्टम है, थ्री फेज जो सिस्टम है, इसमें से आपके 10 नंबर के क्वेश्चन पक्के आने हैं। 10 नंबर के क्वेश्चन आएँगे। मैं बार बार आपसे कह रहा हूं कि इसमें से 10 नंबर के क्वेश्चन आपके बनते हैं। कौन कौन से क्वेश्चन बनते हैं थ्री फेज में 10 नंबर के? तो एक क्वेश्चन बनता है, इसमें बताए थे, बता भी दिए थे इसके बारे में। एक क्वेश्चन बनता है थ्री फेज, ऐसे आ सकता है, थ्री फेज सिस्टम को समझाइए, ये पहला बनता है, थ्री फेज सिस्टम को समझाइए, पहला क्वेश्चन बनता है। ओके, अगला क्वेश्चन बनता है कि थ्री फेज सिस्टम के ईएमएफ इक्वेशन को समझाइए, या फिर थ्री फेज सिस्टम के, थ्री फेज सिस्टम के ईएमएफ, इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स ईएमएफ के समीकरण को, ईएमएफ के समीकरण को लिखिए, चाहे सत्यापित कीजिए। कुछ भी ऐसे क्वेश्चन आ सकता है। तो ये पांच पांच नंबर के कंफर्म है इसमें से क्वेश्चन आ। तीसरा बनता है, तीसरा बनता है स्टार कनेक्शन को समझाइए। स्टार कनेक्शन के लिए ऐसे क्वेश्चन दे देगा, स्टार कनेक्शन के लिए वीएल तथा वीपीएच में संबंध स्थापित कीजिए, ये क्वेश्चन आ सकता है, संबंध स्थापित कीजिए। ठीक है बेटा, एक एक क्वेश्चन बन सकता है। और एक और क्वेश्चन बन सकता है, चौथा जो क्वेश्चन बन सकता है डेल्टा कनेक्शन के लिए दे देगा। डेल्टा कनेक्शन के लिए आईएल तथा आईपीएच में कहेगा ये, लेकिन आप सब दिखाएँगे, इसमें संबंध स्थापित कीजिए। लेकिन जब भी ये दोनों क्वेश्चंस आपसे पूछे जाएँगे, ये दोनों क्वेश्चन आपसे पूछे जाएँगे, तो भले ये कह रहा है कि वीएल और वीपीएच में दिखाइए, लेकिन आप लोग इसके पावर का फॉर्मूला भी जरूर निकाल के आएँगे। पी इक्वल टू कितना होता है बेटा, root three VL I L cos phi. तो आप लोग इसका पावर का फॉर्मूला भी जरूर निकाल के आइएगा, ऐसा नहीं कि सिर्फ, आ, वो जो पूछ रहा है वही निकाल के आइएगा, पावर भी जरूर निकालिएगा। ओके, और भले कह रहा है करंट, लेकिन इसका वोल्टेज, करंट, पावर तीनों जो भी क्वेश्चन पूछेगा, इन दोनों में से जो भी क्वेश्चन आए उन सबके लिए आपको क्या क्या निकालना है, वोल्टेज में रिलेशन, करंट में रिलेशन और पावर, इन तीनों को फाइंड करके आना है। और पांचवा क्वेश्चन इसमें से क्या आ सकता है, न्यूमेरिकल आ सकता है।
न्यूमेरिकल। तो थ्री फ़ेज़ में से दस नंबर का क्वेश्चन फिक्स है, पहले बता दे रहे हैं, बार बार आपसे कह रहे हैं कि इसमें दस नंबर का क्वेश्चन फिक्स है और उस दस नंबर में आपके ये पाँच क्वेश्चन में से ही दो क्वेश्चन आना है। ओके, अब मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट क्या है, तो मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट हमारे पास हमारे तरफ़ से ए है, या तो स्टार या तो डेल्टा या एक न्यूमेरिकल, या तो स्टार या तो डेल्टा और एक न्यूमेरिकल, या कभी कभी दोनों दे देता है पांचवें नंबर में, तो उसको थोड़ा शॉर्ट में लिखिएगा, ठीक है। तो ऐसे क्वेश्चंस आपके आ सकते हैं, तो जरूर पढ़ के जाइएगा स्टार और डेल्टा के लिए। कभी कभी इसी क्वेश्चन में एक जोड़ देता है, थ्री फ़ेज़ सिस्टम को समझाइए तथा इसी में कभी कभी जोड़ देता है उसके लाभ को लिखिए, उसके लाभ को लिखिए, एक क्वेश्चन आ जाता है। तो मैं इसमें सब पढ़ा दिया हूं, बस लाभ नहीं बताया हूं, मैं जानबूझ के लाभ नहीं बताया था, लाभ आज हम पढ़ेंगे। तो थ्री फ़ेज़ सिस्टम से दस नंबर का क्वेश्चन फिक्स है और इसमें से पाँच क्वेश्चन जो दिखे हुए इसी में से कोई ना कोई क्वेश्चन आपको आने वाले हैं, वो भी कितने, दो क्वेश्चन। तो पाँचों क्वेश्चन आप लोग थ्री फ़ेज़ से जरूर तैयार करके जाइएगा एग्जाम में। ओके, चलिए आगे चलते हैं, थोड़ा पानी पी लें फिर चलते हैं, लाभ बताते हैं, क्योंकि पानी पिया जाएगा तभी एनर्जी आएगी, तभी आपको लाभ बताएंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए हेडिंग रहेगा हमारा, हेडिंग रहेगा three phase, three phase system के लाभ। थ्री फ़ेज़ सिस्टम के लाभ क्या होते हैं, इसमें आपको क्या फायदे होते हैं, इसके बारे में पढ़ना है, ठीक है। चलिए फर्स्ट लाभ देखा जाए इसका। चलिए फर्स्ट लाभ देखेंगे हम, कौन सा बेटा, फर्स्ट। फर्स्ट लाभ ये याद रखना है कि थ्री फ़ेज़ जो जनरेटर होता है या मोटर होता है वो अधिक पावर के लिए यूज करते हैं। तो फर्स्ट लाभ क्या हो जाएगा, हम जो भी लिखेंगे वो सिंगल फ़ेज़ के रेस्पेक्ट में लिखेंगे। लिखेंगे थ्री फ़ेज़ का जनरेटर, थ्री फ़ेज़ का जनरेटर या मोटर, मोटर अधिक पावर के लिए यूज होता है, अधिक पावर के लिए यूज होता है।
ओके, अधिक पावर के लिए यूज करते हैं। दूसरा लाभ क्या होता है, अधिक पावर के लिए यूज करने का मतलब ये होता है, जैसे कि आप लोग सपोज that, पता नहीं देखें कि नहीं देखें, आप लोग देखे होंगे घर में जो घर आपका होता है, पता नहीं देखे हो कि नहीं देखे हो, घर में रहते भी हो केवल किराए पर रूम लेके रहते हो, किराए पर रूम भी लिए होगे, अच्छा है घर पे रहते हो वहां एक चीज देखोगे, वहां एक चीज देखना, वहां पर एक घर में मोटर लगा होता है, ये पानी उठाने के लिए, ये पानी उठाने के लिए, पानी को बाहर लाने के लिए, जमीन से बाहर लाने के लिए एक मोटर लगा होता है। और ये जो मोटर होते हैं, ये जो मोटर होता है, ये जो मोटर है, कहाँ बैठ गई है मक्खी जी, देखो ये जो मोटर होता है, ये जो मोटर होता है यह सिंगल फेजी मोटर होता है। और सिंगल फेजी में कौन सा होता है, पढ़े पढ़े होंगे आप लोग, वो होता है इंडक्शन मोटर। सिंगल फेज में कौन सा मोटर होता है बेटा, induction motor. Okay, induction motor सस्ता आता है। तो सिंगल फेज इंडक्शन मोटर होता है तो लो लेवल है, लेकिन अगर मान लीजिए कि आपको धान कूटना है, गेहूं पीसना है, तो वहां देखना एक मोटर लगा होता है। ओके, और वह जो मोटर होता है, जैसे कि मान लीजिए किसी घर में अगर धान कूटने के लिए हमको मोटर यूज करना है, धान कूटने के लिए, या फिर मान लो गेहूं पीसने के लिए जो मोटर यूज होता है, जो मशीनें यूज होती है वहां पर, उस मशीन में देखा जाए तो यह आपके थ्री फेजी मोटर होते हैं। और थ्री फेजी में कौन सा मोटर होता है, ये भी इंडक्शन ही होता है, लेकिन वो थ्री फेज होता है। तो जाके अपने यहाँ देख भी लेना एक बार, जहां धान गेहूं पीसते होंगे, कूटते होंगे, वहां पर देख लेना जो मोटर लगा होता है ना वो थ्री फेज होता है, उसमें आर वाई बी लगा होगा, थ्री फेज लगा होगा। और जो घर पे लगा होता है उसमें दो वायर होते हैं, एक एक फेज और एक न्यूट्रल होता है। तो यही आपसे बार बार कह रहे हैं कि अगर आपको हाई लेवल पे यूज करना है तो जो हाई लेवल के थ्री फेज का जनरेटर या मोटर होता है वो हाई लेवल के यूज होता है, अधिक पावर के लिए यूज करते हैं। तो अच्छी बात है ना, हाई पावर के लिए हम थ्री फेज मोटर यूज करेंगे। अगर सिंगल अगर लो लेवल पे यूज करेंगे तो महंगा हो जाएगा, जितना के बाबू ना उतना का झुंझुना हो जाएगा। ठीक है, एक होता है ना कहा हुआ, जितना के बाबू ना उतना के झुंझुना। तो वही बात आपसे करें, अगर थ्री फेज मोटर आप बहुत छोटे काम के लिए यूज करेंगे ना, तो उसमें क्या होता है कि थ्री फेजी मोटर जो होते हैं महंगे आते हैं, सिंगल फेजी के रेस्पेक्ट बात किया जाए तो वही होता है, जितना का बाबू ना उतना झुंझुना, जितना काम नहीं होगा उससे ज्यादा मोटर का रेट पड़ जाएगा। ओके, इसलिए वहां पर सिंगल फेजी मोटर हमारे ज्यादा बेटर। वही लिखवा है आपसे क्या कि थ्री फेजी मोटर या जनरेटर अधिक पावर का यूज होता है। एक और बात याद रखना है इसमें, क्या याद रखना है कि three phase motor, three phase motor का जो पावर होता है, पावर सिंगल फेज के तुलना में ज्यादा होता है, तुलना में ज्यादा होता है। अब इसका क्या मतलब है, आप समझेंगे दोनों सच एक ही है लेकिन दोनों एक नहीं है, जरा ध्यान दीजिए। क्या होता है बेटा, ज्यादा होता है। अब इसका क्या मतलब है जरा ये देख लेते हैं।
ये मिटा दे रहे हैं क्योंकि इसकी जरूरत नहीं है, तो सबको समझाने के लिए क्योंकि कम पड़ेगा हमारे पास, इसलिए मैंने मिटा दिया। अब देखो ये क्या कह रहा है, थ्री फेजी मोटर का जो पावर है वह सिंगल फेजी मोटर के रिस्पेक्ट में ज्यादा होता है। इसका मतलब ये है कि अगर हम, अगर हम एक सिंगल फेजी मोटर बना रहे हैं, ये वाला सिंगल फेजी मोटर, और इसी के साइज का मतलब जो साइज है वह सेम है, एक और हम मोटर बना रहे हैं और ये जो मोटर हमारे पास है सेम टू सेम साइज का है, साइज will be same. अगर सेम साइज का मोटर है, ये हमारा थ्री फेजी मोटर है और ये हमारा सिंगल फेजी। देखो साइज तो दोनों का सेम है, अगर साइज दोनों का सेम है तो अगर एक सिंगल फेजी बना है एक थ्री फेजी बना है, दोनों का साइज सेम है, तो देखो क्या होता है कि जो मोटर होगा, जो मोटर होगा हमारा सिंगल फेजी मोटर अगर एक हार्स पावर का है, एक हार्स पावर का है, तो उतने ही साइज का थ्री फेजी मोटर जो होगा वो तीन हार्स पावर का होगा। तो हमारे कहने का मतलब यही है कि जो मोटर है सिंगल फेज के रिस्पेक्ट में थ्री फेजी मोटर, वह अधिक पावर, जैसे उसका जो पावर होता है वो सिंगल फेज के रिस्पेक्ट में ज्यादा होता है। कहने का तात्पर्य ये, आप देख भी लीजिएगा, ठीक है। जो आपके यहाँ मोटर लगता है, आपके घर पे जो मोटर लगता है, अगर देखा जाए तो एक हार्स पावर का हो तो वहां जो आप देखेंगे वह आपका कितने होगा, तीन हार्स पावर का, तो थोड़ा सा हल्का सा बड़ा होता है या फिर उसी के साइज का होता है। चलिए तीसरा देखिए, अब तीसरा क्या है, तीसरा क्या है बेटा यहाँ पर, तीसरा क्या है कि जो थ्री फेज मोटर है, अगर बात किया जाए थ्री फेज मोटर, यहां पर लिखेंगे हम, अब पहले लिख दे रहे हैं फिर समझाएंगे। Three phase motor single phase के तुलना में लाभ ही है, ये सिंगल फेज के तुलना में छोटा होता है। Three phase motor single phase motor के तुलना में क्या होता है, छोटा होता है। अब आप कहेंगे सर इसमें लाभ क्या है, तो अगर थ्री फेज मोटर छोटा है तो लाभ क्या है, ये बताओ। कोई मोटर अगर छोटा है तो उसको एक जगह से दूसरी जगह ले जाने में आसानी होगा, परिवहन लागत घट जाएगा हमारा, उसको आसानी से इंस्टॉलेशन कर सकते हैं, जगह कम घेरेगा, तो ये सब फायदे ही तो है मोटर, मोटर छोटा होने से। तो देखो आखिर मैं मोटर छोटा मैं क्यों कह रहा हूं, जरा ये देखना। अगर, अगर तुम कोई सिंगल फेजी मोटर बना रहे हो दो हार्स पावर का, दो हार्स पावर का, दो एचपी का, अगर हमारे पास कोई सिंगल फेजी मोटर है, ठीक है, ये हमारे कौन सा फेजी का है, सिंगल फेजी मोटर। अगर हम दो हार्स पावर का कोई सिंगल फेजी मोटर बना रहे हैं और यदि हम दो हार्स पावर का ही सपोज that अगर हम दो हार्स पावर का कोई थ्री फेजी मोटर बना रहे हैं, ये जो मोटर है कौन सा फेजी है, थ्री फेजी, ये मोटर है हमारा सिंगल फेजी और ये जो है ये भी टू हार्स पावर का ही, ये हमारा है थ्री फ़ेज़। तो कहने का मतलब यह है कि इसमें दो वायर यूज़ करेंगे। और आप जानते हैं जो पावर का फार्मूला होता है, जो पावर का फार्मूला होता है दोनों के लिए, अगर हम सिंगल फ़ेज़ की बात करें तो पावर का फार्मूला होता है P equal to V I cos phi. और जो थ्री फ़ेज़ होता है, थ्री फ़ेज़ का जो पावर का फार्मूला होता है P equal to three times of VPH, IPH और कॉस फाई। यही तो होता है। तो बताओ इसमें अगर बात करें तो इसमें आपको दो वायर यूज़ होंगे, इसमें तीन वायर, मतलब इसमें एक ही वायर यूज़ करके इनके रेस्पेक्ट में हम कितना गुना पावर ले रहे हैं, इनके रेस्पेक्ट में इसमें तीन गुना पावर ले रहे हैं। तो वही तो बात हो रही है। अगर दो हार्स पावर का मोटर तुमको डिज़ाइन करना है, अगर तुमको दो हार्स पावर का मोटर डिज़ाइन करना है तो उतने ही वाइंडिंग में तुम अधिक पावर यूज़ कर सकते हो, थ्री फ़ेज़ में जनरेट कर सकते हो, ठीक है। तो वही मैं कह रहा हूं कि इसमें सिर्फ़ एक ही वायर यूज़ करके हम मोटर बनाएँ तो इनके बराबर पावर दे सकता है, ठीक है। लेकिन इसमें जो वायर लगेंगे, इनमें दो वायर लगते हैं, इसमें तीन वायर लगेंगे, ठीक। अगर बात करें दोनों का, इसमें दो वायर, इसमें कितने वायर, तीन वायर। लेकिन अगर इस मोटर की साइज़ देखा जाए तो छोटी होगी, क्यों? क्योंकि इसमें जो उतना पावर उत्पन्न करने के लिए, इतने पावर उत्पन्न करने के लिए, इतना पावर उत्पन्न करने के लिए हमको ज्यादा बाइंडिंग करना पड़ेगा, और इसमें कम बाइंडिंग करना पड़ेगा, क्योंकि एक कम ही बाइंडिंग से तीन गुना पावर, अधिक पावर दे देगा। आइए देखो, अगर चलो देख ही लेते हैं, एक एग्जाम्पल देख लेते हैं, तुम लोगों का माइंड में आ रहा होगा तो एक एग्जाम्पल देख ले रहे हैं। जैसे अगर इसका वोल्टेज, अगर वोल्टेज का मान सपोज़ that 200 volt है, करंट का मान सपोज़ that 20 ampere है, और कॉस फाई मान लो 0.8 है, कितना आ जाएगा, दो दूनी 400। ये हम सिंगल फ़ेज़ की बात कर रहे हैं। दो दूनी कितना आ जाएगा, चार, और इंटू जीरो पॉइंट एट, आठ चौको कितना आ जाएगा बेटा, बत्तीस, आठ चौको बत्तीस, तो डबल ज़ीरो बढ़ा लो, यही तो आएगा। देखो one two three, one two three, three zero हो गया, दो दूनी चार, और उसमें गुणा आठ चौको बत्तीस, आठ एक हटा दो तो इतना आएगा। इतना क्या आ गया, वाट आ गया, ठीक है। चलो अगर मैं थ्री फ़ेज़ की बात करूँ, अगर मैं थ्री फ़ेज़ की बात करूँ तो पी इक्वल टू कितना होता है बेटा, देखो अगर थ्री फ़ेज़ की बात करें तो पी इक्वल टू कितना होता है, थ्री टाइम्स ऑफ़, देखिए इसमें क्या होता है, three times of VPH IPH into cos phi, सब कुछ वही रखो। देखो तीन गुणा वी का मान कितना है 200, आई का मान कितना है बेटा 20 और 0.8 वही रखो। देखो इसमें कितना पावर मिलेगा, तीन गुणे कितना आ जाएगा, यही आएगा बत्तीस सौ, और इतना गुणे जीरो पॉइंट एट, तो यही तो आएगा तीन गुणे बत्तीस सौ, या फिर इसको गुणा करा लो, कितना जाएगा बत्तीस तेई दो तेई छः, दो तेई छः, और तीन दूनी छः, और तीन तरीका नौ, नौ, इतना आ जाएगा।
अब तुम बताओ कि जो सिंगल फ़ेज़ है, सिंगल फ़ेज़ है, उसमें पावर कितना आया था? बत्तीस सौ। और थ्री फ़ेज़ में पावर कितना आया? छियानवे सौ। तो कौन ज़्यादा है? ये ज़्यादा है। तो मेरे कहने का मतलब यही था कि जो थ्री फेजी मोटर्स होते हैं, जो थ्री फेजी मोटर्स होते हैं सिंगल फेजी की तुलना में आकार में क्या होता है? छोटा होता है। मतलब अगर हम देखें तो दोनों का साइज़ सेम कर दें तो पावर इसमें ज़्यादा मिलेगा। अगर सिंगल फेजी का पावर इसके बराबर करना पड़े तो मोटर की साइज़ बढ़ानी पड़ेगी, मोटर में वाइंडिंग बढ़ाना पड़ेगा। आज जब वाइंडिंग बढ़ाओगे तो मोटर की साइज़ अगर हम बत्तीस सौ को इतना करना चाहेंगे तो मोटर में वाइंडिंग बढ़ाना पड़ेगा। वाइंडिंग बढ़ाओगे तो मोटर की साइज़ क्या हो जाएगी? बड़ी हो जाएगी। तो वही कह रहा है कि थ्री फ़ेज़ मोटर छोटा होता है और सिंगल फ़ेज़ मोटर बड़ा होता है। हम कंपेयर कब करते हैं? जब दोनों बराबर के होते हैं, दोनों बराबर पावर के होते हैं। ओके, ये रहता है हमारा छोटा। कौन सा मोटर? थ्री फेजी। अगला देखते हैं चौथा। चौथा जरा ध्यान दीजिएगा। देखिए ये थोड़ा आपको याद करना पड़ेगा चौथा इसमें। चौथा याद रखना है कि three phase motor, three phase motor self start होता है। थ्री फेजी मोटर कौन सा स्टार्ट होता है? सेल्फ स्टार्ट होता है। जबकि सिंगल फेजी मोटर, जबकि single phase motor self start नहीं होता है। सेल्फ स्टार्ट सेल्फ स्टार्ट नहीं होता है। Okay, single phase motor self start. लेकिन हम जो ये देखिए, ये जो क्वेश्चन आपको दिया गया है सेल्फ स्टार्ट और नॉन सेल्फ स्टार्ट, मैं थोड़ा लिखवा दे रहा हूँ क्योंकि ये टर्म्स उतना तो सही नहीं है, लेकिन कुछ मोटर के लिए सही है। तो ये जो लिखवाया गया है ना, ये सिर्फ और सिर्फ इंडक्शन मोटर के लिए लिखवाया गया है। किसके लिए बेटा? सिर्फ इंडक्शन मोटर के लिए लिखवाया गया है। अब तुम कहोगे कैसे, तो देखना जो तुम लोग घर में यूज होता है मोटर, पंखा वाला जो मोटर यूज होता है घर में, देखना उसको स्टार्ट करने के लिए एक कंडेंसर और एक कैपेसिटर लगाया जाता है, देखोगे नहीं? तो कंडेंसर जो होता है वो इसको स्टार्ट करता है और उसमें एक सहायक बाइंडिंग भी होती है, ऑक्सिलरी बाइंडिंग, दो बाइंडिंग करते होंगे उसमें, देखना तुम लोग। तो उसमें एक बाइंडिंग होती है, उसको बोलते हैं स्टार्टिंग बाइंडिंग। तो उसको मोटर को स्टार्ट करते हैं। लेकिन थ्री फ़ेज़ इंडक्शन मोटर है तो उसको में किसी स्टार्टर की आवश्यकता नहीं होती है, वो डायरेक्ट स्टार्ट हो जाता है। ओके, वो स्टार्टर की आवश्यकता नहीं होती है। तो वही लिखवाया गया, लेकिन एक नोट याद रखना है इसमें, नोट याद रखना है, कुछ कुछ थ्री फेजी मोटर भी सेल्फ स्टार्ट नहीं होते हैं। कुछ थ्री फेजी मोटर भी सेल्फ स्टार्टिंग नहीं होते हैं। कौन सा मोटर आता है जो सेल्फ स्टार्ट नहीं है? अभी आप समझ नहीं पाएँगे, लेकिन मैं फिर भी बता दे रहा हूँ। एक सिंक्रोनस मोटर आता है, सिंक्रोनस मोटर ये आपका सेल्फ स्टार्ट नहीं होता, अभी इतना है नहीं है। चार point, three phase motor self start होता है, single phase motor self start नहीं होता है, इसको आप लोग याद रखेंगे। अगला देखिए, थ्री फ़ेज़ सिस्टम में लाभ लिखवा रहे हैं और लाभ में हम बता चुके हैं कितने, चार। अब पांचवा लाभ देखेंगे इसमें, पांचवा लाभ क्या होता है थ्री फ़ेज़ सिस्टम का, ठीक है। देखिए याद रखना है, थ्री फ़ेज़ सिस्टम चाहे थ्री फ़ेज़ का मोटर मोटर अधिक पावर फैक्टर पर काम करते हैं, अधिक पावर फैक्टर, अधिक पावर फैक्टर पर कार्य करते हैं। ओके, थ्री फ़ेज़ का जो मोटर होता है वो अधिक पावर फैक्टर पे काम करते हैं। अब तुम कहोगे सर अधिक पावर फैक्टर पे काम कर रहा है तो उसको फायदा क्या है? बिल्कुल बात सही है कि अगर अधिक पावर फैक्टर पे काम कर रहा है तो उससे क्या फायदा है? तो देखो क्या फायदा है, तुमको बता भी रखें इसके बारे में, लेकिन फिर भी देखो तुम तुमको पता होगा कि P equal to कितना होता है, we I cos phi, ये तो होता है सिंगल फ़ेज़ के लिए। अगर थ्री फ़ेज़ की बात करें, चाहे चलो सिंगल फ़ेज़ में चलते हैं, देखो पावर फैक्टर बढ़ने से क्या फायदा होता है, जरा ध्यान दो। माना माना कि suppose that voltage is equal to suppose that 200 volt है, वही चीज मान लो, और I is equal to suppose that इसमें 20 एम्पियर फ्लो हो रही है, ठीक बेटा, और कॉस फाई जो हम इसमें यूज कर रहे हैं, कॉस फाई वो मान लो 0.8 ही है, ठीक, 0.8 मत मानो, तो लो करना है ना, पावर फैक्टर बढ़ाने का इफेक्ट डालना है इस पे। तो देखो पहले मान लो कॉस फाई का जो मान है वो 0.5 है, 0.5 मान के चलो, ठीक है। अब पावर निकालो कितना आएगा, तो पावर जब तुम फाइंड करोगे तो P equal to V I cos phi, चाहो तो थ्री फ़ेज़ का भी निकाल सकते हो रूट थ्री करके, चाहे थ्री करके वही आएगा, वो जैसे बता रहे हैं वैसे वो भी निकाल सकते हैं आप। कितना आ जाएगा V का मान 200, करंट का मान 20, आई इंटू कितना है बेटा 0.5, इसको गुणा कर लीजिएगा, कितना आ जाएगा दो दूनी चार, कितने जीरो हो जाएँगे तीन zero, I into zero point five, और कितना जाएगा चार पच्चीस कितना हो जाएगा बीस और एक दो जीरो। ओके, इतना वाट आ गया, इतना वाट पावर हमारा काम करेगा। कब? जब पावर फैक्टर का मान कितना हो बेटा, 0.5। जब पावर फैक्टर का मान 0.5 है, जब पावर फैक्टर का मान 0.5 है तो पावर कितना काम कर रहा है? इतना काम कर रहा है। यदि पावर फैक्टर ज्यादा हो, सपोज that power factor ज्यादा हो जाए, तो P equal to suppose that V I हमारा कितना होगा? Cos phi. अगर मैंने वोल्टेज वही रखा 200 वोल्ट, करंट मैंने वही रखा 20, पावर फैक्टर बढ़ा के मैंने 0.8 कर दिया, 0.5 था उसको मैंने 0.8 कर दिया। जब 8 करेंगे तो कितना आ जाएगा बेटा? ये जाएगा 4000 और गुणे 0.8, आठ चौक बत्तीस, मतलब कितना सौ वाट आ जाएगा? 3200 वाट आ गया। अब तुम बताओ हमको, इन दोनों में देखा जाए, इन दोनों में देखा जाए तो पावर फैक्टर बढ़ने से, पावर फैक्टर बढ़ने से देखो वोल्टेज वही है, करंट वही है, लेकिन पावर फैक्टर बढ़ जाने की वजह से जो पावर है वो 2400 से नहीं 2000 से कितना पहुंच गया? 3200 पहुंच गया, 1200 वाट बढ़ गया। देखो यहां ध्यान देना, तो हमारे कहने का मतलब ये है जो पावर है अगर देखा जाए पावर फैक्टर बढ़ने से पावर की वैल्यू क्या होती है? बढ़ जाती है। तो याद रखेंगे थ्री फेज जो मोटर होते हैं वो अधिक पावर फैक्टर पे काम करते हैं। मेरे कहने का मतलब ये है जैसे सिंक्रोनस मोटर होता है वो कभी-कभी यूनिटी पावर फैक्टर पे काम करता है। अभी आप पढ़ेंगे थ्री फेज मोटर, अभी आपको पढ़ाया जाएगा, थर्ड ईयर में जाएंगे तब पढ़ाया जाएगा, बस यहाँ पे आपको जानना है, इसके बारे में ज्यादा विधिवत रूप से अभी नहीं बताया जाएगा। थ्री फेज जो मोटर होता है वह लैगिंग पावर फैक्टर पे भी काम करता है, लैगिंग पावर फैक्टर साथ में यूनिट पावर फैक्टर पे भी काम करता है इकाई पर, और साथ में लीडिंग पावर फैक्टर पे भी काम करता है। और जब पावर फैक्टर बढ़ेगा तो आउटपुट पावर भी क्या हो जाएंगे? बढ़ जाएंगे। यही कहने का मतलब है कुछ मोटर होते हैं जो बहुत अच्छा पावर फैक्टर पे काम करते हैं, तो उनका जो पावर होगा वो क्या हो जाएगा? बढ़ जाएगा। तो ये याद रखना है आपको। ओके, चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट जानते हैं छठवां, थ्री फेज जो मोटर होते हैं, three phase motor, three phase motor अधिक पावर जनरेट करते हैं। थ्री फेज जो मोटर होते हैं, ठीक है, अधिक पावर या अधिक टार्क, अधिक टार्क उत्पन्न करते हैं चाहे जनरेट करते हैं। ओके, इसका मतलब हुआ कि थ्री फेज मोटर का जो पावर होता है, टार्क होता है, वो क्या होता है? ज्यादा होता है। किसके रिस्पेक्ट में? सिंगल फेज मोटर के रिस्पेक्ट। अब मान लो यहां पर एक मोटर है, और कौन सा मोटर है बेटा? थ्री फेज मोटर है। तो इसमें कितने बार आएंगे? तीन बार। आर वाई बी न्यूट्रल नहीं आता है। हाँ, ये आपको थोड़ा बताना पड़ेगा मुझे कि न्यूट्रल क्यों नहीं आता है। न्यूट्रल नहीं आता तो सर्किट कैसे कंप्लीट होती है अभी बता देंगे, थोड़ा सा समय दीजिए। ओके, देखिए जो भी हो पॉजिटिव नेगेटिव पॉजिटिव आप छोड़िए उसको। यहाँ देखिए थ्री फ़ेज़ है आर है वाई है और बी है। अब जब इसमें सप्लाई आएगी, जब सप्लाई आएगी तो उसका शाफ्ट है। क्या बेटा? सॉफ्ट। तो मोटर घूमेगा, मोटर जो है वो घूमेगा। जब मोटर घूमेगा तो हम क्या करते हैं, इसी मोटर के शाफ्ट पर, इसी मोटर के शाफ्ट पर यहाँ पर लगाते हैं कपलर। क्या लगाते हैं बेटा? कपलर। और ये क्या है? सॉफ्ट है। और इसी पर कपलर लगाते हैं और कपलर के साथ हम किसी मैकेनिकल मशीन को जोड़ देते हैं। अब आप कहेंगे सर मैकेनिकल मशीन में कौन कौन आएगा? तो मैकेनिकल मशीन में कुछ भी हो सकता है, धान कूटने वाला लेथ मशीन कुछ भी हो सकता है। आप लेथ मशीन ले लीजिए, चूड़ी काटने वाला मशीन नहीं आता है। लेथ मशीन, खराद मशीन बोलते हैं इसको हिंदी में। लेथ मशीन हो सकता है, प्रिंटिंग मशीन हो सकता है, प्रिंट करने वाला हो सकता है, कोई मशीन हो सकता है ये। तो ये बताओ, जब इसका टार्क ज्यादा होगा, जब टार्क ज्यादा होगा तो सिंपल सी बात है, थ्री फ़ेज़ का टार्क ज्यादा होता है तो लोड भी तो ज्यादा वहन करेगा, अधिक टार्क वाले मशीन को आसा, आसानी से चला सकता है ये, ठीक है। तो वही कहा रहा है कि थ्री फ़ेज़ मोटर का जो टार्क होता है वो अधिक उत्पन्न होते हैं और सिंगल फ़ेज़ में कम होते हैं। यही रीजन है कि हाई लेवल पर थ्री फ़ेज़ मोटर का ही हम ज्यादा वरीयता देते हैं। ओके, चलिए नेक्स्ट देखिए, जरा ध्यान दीजिएगा। अगला है छठवां। छठवां याद रखना है कि three phase motor, three phase motor सस्ता होता है, सस्ता होता है। अब तुमको कहे ये तो भाई गलत पढ़ा रहे हैं बिल्कुल, थ्री फ़ेज़ मोटर तो महँगा होता है, सस्ता आप लिखवा रहे हैं। तो थ्री फ़ेज़ मोटर सस्ता क्यों लिखवा रहे हैं? अच्छा ये बताओ, किसी दो चीज में तुम कंपेयर कब करते हो, तुलना कब करते हो? तुलना तब करते हैं, एक इंसान का इंसान के साथ तुलना हो सकता है, ठीक। अब इंसान का गधा के साथ तो तुलना करेंगे नहीं, कुछ लोग करते भी होंगे। तो वही बात यहाँ पे आ रही है। जैसे मान लीजिए कि हम एक सिंगल फ़ेज़ मोटर बना रहे हैं और एक थ्री फ़ेज़ मोटर बना रहे हैं। जरा याद कीजिए, अभी पढ़ाए थे, अगर हमारे पास टू एच पी का, दो हार्स पावर का, दो हार्स पावर का एक हम बनाएँगे सिंगल फ़ेज़ मोटर और एक बनाएँगे हम थ्री फ़ेज़ मोटर। हम जानते हैं इसका जो पावर होता है सिंगल फ़ेज़ का वी आई कॉस फाई होता है, और थ्री फ़ेज़ का जो पावर होता है P equal to root three V I cos phi. ये लाइन वोल्टेज और लाइन करंट के रूप में ले लिए हैं तो रूट थ्री आ जाएगा, और फ़ेज़ में लेंगे तो केवल वी आई का, सॉरी तीन गुना आएगा। चलिए, तो हम एक दो हार्स पावर का मोटर बना रहे हैं, तो मान लीजिए दो हार्स पावर के मोटर बनाते टाइम हमारे जो मोटर की साइज आई इतनी आई।
हमको रूट थ्री टाइम्स अधिक वोल्टेज जनरेट करने के लिए थोड़ी सी एक बार बढ़ाना था। इसमें कितने बार होंगे? एक, दो और तीन, एक बार बढ़ा देना था। लेकिन उतना ही पावर उत्पन्न करने के लिए इसमें ज़्यादा वाइंडिंग करना पड़ेगा, क्योंकि इसमें देखिए पावर कम देता है ये, तो पावर बढ़ाने के लिए आपको वोल्टेज और करंट को बढ़ाना पड़ेगा। भाई वोल्टेज और करंट को आपको क्या करना पड़ेगा? बढ़ाना पड़ेगा। जब वोल्टेज और करंट को बढ़ाएँगे तो उसके लिए हमको मोटर की बाइंडिंग ई इक्वल टू कितना आता है? 4.44 phi M F into N. अगर वोल्टेज बढ़ाना है तो नंबर ऑफ़ टर्न्स बढ़ाना पड़ता है। ओके, वोल्टेज बढ़ाना है तो नंबर ऑफ़ टर्न्स बढ़ाना पड़ता है। आ, तो इस मोटर के साइज़ के भाई वोल्टेज बढ़ाना है तो नंबर ऑफ़ टर्न्स बढ़ाइए, वोल्टेज बढ़ाना है तो नंबर ऑफ़ टर्न्स बढ़ाइए, और नंबर ऑफ़ टर्न्स बढ़ाएँगे तो वोल्टेज बढ़ेगा, और नंबर ऑफ़ टर्न्स बढ़ाएँगे तो मोटर की साइज़ क्या हो जाएगी? बड़ी हो जाएगी। ठीक, तो वही मैं कह रहा हूँ कि मोटर की साइज़ क्या होती है? बड़ी होती है। तो वही लिखवाया गया। अगर बताइए, अगर ये मोटर की साइज़ बड़ी है, अगर ये साइज़ ज्यादा है, इसमें ज्यादा मटेरियल यूज हो रहा है, मटेरियल ज्यादा यूज हो रहा है, इसमें मटेरियल ज्यादा यूज हो रहा है, तो इसका कास्ट भी क्या हो जाएगा? बढ़ जाएगा। और इसका कास्ट क्या रहेगा? इनके रेस्पेक्ट में कम रहेंगे। तो हमारे लिए सिंगल फ़ेज़ में और थ्री फ़ेज़ में कौन बेटर है बाबू? तो थ्री फ़ेज़ सिस्टम हमारे लिए ज्यादा बेटर होता है। अब थोड़ा इसको भी देख लीजिए। आप सोच रहे होंगे सर जी ये कैसे बता दिए हैं, नंबर ऑफ़ टर्न्स बढ़ा रहे हैं। देखो एक मैं बात कर रहा हूं, सपोज that three phase के लिए P is equal to root three मान लो वी आई कॉस फाई, एक ऐसे फार्मूला मान लो। रूट थ्री का मतलब एक दशमलव सात तीन दो, चलो वोल्टेज को मान लो सौ वोल्ट, करंट को मान लो तुम दस एम्पियर, कॉस फाई को जीरो पॉइंट एट, कितना आ जाएगा यहाँ पर देख लो। अगर आ, अगर गुणा कराओगे कितना आएगा? अगर 1.7 को, इस 1.7 को अगर तुम मान लो सात एक आठ, वन पॉइंट एट मान लो, क्या दिक्कत है? इंटू हो जाएगा सौ, एक हजार हो जाएगा, इंटू हो जाएगा जीरो पॉइंट एट, कितना आ जाएगा? आठ का गुणा करो, आठ नहीं चौसठ, आठ एक नौ आठ छः चौदह हो जाएगा। कितना पर दो, इंटू कितना हो जाएगा? अब एक हजार से गुणा करा देंगे तो कितना आ जाएगा बेटा इसमें? एक हजार से गुणा कराओगे वन फोर फोर और जीरो आ जाएगा। इतना वाट आ गया, चौदह सौ चालीस वाट आ गया। अब चलो P equal to हम सिंगल फ़ेज़ कितना होता है? वी आई कॉस फाई, ये तो होता है। तो वी आई कॉस फाई है, कॉस फाई को चलो मान लेते हैं, अगर मान लेते हैं इतना ही, तो हमको 1400 वाट लाने के लिए इधर हमको कितना लाना है? 1440 वाट लाना है। तो अगर मैं वोल्टेज को, अगर मैं करंट को मान लो अभी मान रहे हैं कितना 10 एम्पियर, और इसको कितना मान रहे हैं फाई को 0.8, तो हम कितना वोल्टेज रख दें, वोल्टेज करंट और कॉस फाई, हम कितना वोल्टेज रख दें कि 1440 आ जाए।
मतलब तो यही हुआ ना, हमको अगर इतना ही पावर का मोटर सिंगल फ़ेज़ बनाना है तो इसका मतलब हुआ अगर करंट वही रखना है कास फाई वही रखना है तो वोल्टेज को बढ़ाना पड़ेगा, तभी तो पावर बराबर होगा। तो कितना पावर लाना पड़ेगा हमको? तो V is equal to कितना आ जाएगा बेटा? 1440 अब बटा कितना हो जाएगा? 10 गुणा ज़ीरो पॉइंट एट। इसका मतलब देखो ये तो कट गया, एक सौ चौवालीस अच्छा इतना बटा आठ कर लो, आठ डिवाइड कर लो, कितना आ जाएगा यहाँ से? आठ का नाम आठ आ जाएगा, बचेगा कितना? छह और आठ नहीं चौसठ, आठ नहीं कितना हो जाएगा? चौसठ, मतलब 180 वोल्ट आपको करना पड़ेगा। तो वही तो मैं कह रहा हूं बार बार, देखो यहां से इसमें 100 वोल्ट था, इसमें कितना वोल्ट करना पड़ेगा? 180, मतलब उतना ही पावर तुमको उत्पन्न करने के लिए इसके वोल्टेज को बढ़ाकर हमको 180 करना पड़ेगा। तो सिंपल सी बात, वोल्टेज अगर बढ़ाना है, वोल्टेज बढ़ाना है तो नंबर ऑफ टर्न्स को बढ़ाना पड़ेगा, और नंबर ऑफ टर्न्स बढ़ाएंगे तो मोटर की साइज क्या होती जाएगी? बड़ी होती जाएगी। अब साइज बड़ा होगा तो मटेरियल ज्यादा लगेगा उसमें, सिंपल सी बात है, मटेरियल ज्यादा लगेगा तो पैसा भी ज्यादा लगेगा, ठीक है। तो वही लिखे हैं, थ्री फेजी मोटर सस्ता होगा और सिंगल फेजी मोटर महंगा होगा, क्योंकि सिंगल फेजी मोटर में मटेरियल क्या लगते हैं? ज्यादा लगते हैं। चलो नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट, सस्ता होता है और वो क्या होता है? महंगा होता है। ये तो हो गया। देखो अब जो इसमें परिवहन लागत होगा वो किसका ज्यादा होगा? परिवहन लागत, ठीक है, परिवहन लागत थ्री फेज का क्या होता है बेटा? कम होता है। अब थ्री फेज का परिवहन लागत कम क्यों होता है? सबसे बड़ी बात यह आती है कि थ्री फेजी का जो परिवहन लागत होगा वो कम क्यों होगा, क्यों सस्ता होगा? तो ये आप लोग खुद बताइए कि अगर एक ट्रक पर, अगर एक ट्रक पर 100 मोटर लाद के ले जाते हैं, एक वैसे ही एक ट्रक पर 50 मोटर लाद के ले जाते हैं, तो परिवहन लागत किसका ज्यादा है? जिसको 50 लाते हैं, 100 वाला तो सस्ता पड़ जाएगा ना, एक बार में 100 मोटर चला गया, और इसमें दो बार में 100 मोटर जाएगा, तो सस्ता कौन पड़ेगा? जिसमें 100 वाट, सॉरी 100 मोटर लाद के जा रहे हैं। तो परिवहन लागत देखिए क्यों सस्ता, इसलिए सस्ता कि जो सिंगल फेजी मोटर होगा सेम पावर के लिए, अगर सिंगल फेजी मोटर होगा इसकी साइज क्या रहेगी? बड़ा रहेगा। और यदि हमारे पास थ्री फेजी मोटर है तो इसकी साइज क्या रहेगी? छोटी रहेगी। तो ये बताइए जो ट्रक पर इसको ला देंगे आप लोग, ये हमारा कौन सा है? सिंगल फेजी मोटर, और ये कौन सा है? थ्री फेजी मोटर। और दोनों का पावर कितना है? इसका भी दो हार्स पावर है और इसका भी दो हार्स पावर है, दोनों का सेम पावर है। आप लोग खुद बताइए, जब सेम पावर दोनों का है तो मोटर जो होगा, ये वाला मोटर छोटा होने की वजह से आप ट्रक पर ज्यादा लाद सकते हैं। जब ज्यादा ला देंगे तो इसका जो कास्ट आएगा वो कम आएगा, उसका कास्ट ज्यादा आएगा। तो वही लिखा गया है, परिवहन लागत जो होता है थ्री फेज का क्या होगा? वो कम होगा, और सिंगल फेज का परिवहन लागत क्या होता है बेटा? ज्यादा होता है। ओके, एक और लिख सकते हैं अपने तरफ से इसमें, एक और लिख सकते हैं आठवां, कि जो इसमें परिवहन लागत हो गया, अब इसको ढोने में तो हो गया, अब मान लीजिए कि इसको इंस्टॉलेशन किया जाए, अरे मतलब एक जगह पर उसको स्थापित किया जाए, उसका फाउंडेशन किया जाए, तो फाउंडेशन कास्ट किसका कम पड़ेगा, इसका कम पड़ेगा, उसका ज्यादा पड़ेगा। साइज बड़ा है तो ज्यादा आपको आकार का एक फाउंडेशन बनाना पड़ेगा, और इसका साइज कम है तो कम आकार का फाउंडेशन में काम चल जाएगा। तो मैं कह सकता हूं कि थ्री फेज मोटर के लिए, थ्री फेज मोटर के लिए फाउंडेशन का खर्चा, खर्च सॉरी कम आएगा ना, कम आता है, अरे कम लिखे हैं, कम होता है, ओके, कम होता है। क्यों कम होता है आपको पता होगा, जैसे जब मोटर आप बैठाते हैं तो मोटर बैठाने के लिए सबसे पहले एक फाउंडेशन बनाना पड़ता है, पता ना आप लोग कभी देखें कि नहीं, ऐसे एक फाउंडेशन बनाना पड़ता है, ओके। कुछ ज्यादा ही बड़ा हो गया क्या, और छोटा ही बना लेते हैं। देखो एक ऐसे तुम लोग चौकोर में ऐसे एक फाउंडेशन बनाते हो, ओके, चाहे जमीन में भी चाहे बना सकते हो खोद के, और इस पर क्या करते हो तुम लोग, यहां पर एक रॉड लगाते हो और इसमें नट बोल्ट होता है, यहां भी नट बोल्ट होता है, यहां भी रॉड लगाते हो, यहां भी नट बोल्ट होता है, यहां भी होता है, चाहो तो ऐसे भी रॉड लगा सकते हो, और इसी पर मोटर को क्या कर देते हो तुम लोग, सेट कर देते हो। जब मोटर को सेट करोगे इसमें, मोटर को सेट करते हो ना, इसमें मोटर को सेट करते हो, तो बात ये रही, मोटर अगर बड़ा होगा, अगर मोटर की साइज क्या होगी, बड़ा होगा, तो भाई फाउंडेशन में तो बड़ा बनाना पड़ेगा तुमको, मोटर की साइज कम है तो फाउंडेशन भी कम बनाना पड़ेगा। और देखो ये जो फाउंडेशन मोटर जो कसते हो ना, मोटर जिसमें कसा जाता है, वो फाउंडेशन उसी के आधार पर बनाया जाता है जो मोटर की साइज होती है, ओके। तो वही बात मैं कह रहा हूं बार बार आपसे कि मोटर की जो साइज होगी वो क्या होगी, छोटी होगी, फाउंडेशन में खर्चा कम आएगा, ये भी कह सकते हैं। फाउंडेशन का जो खर्च आएगा, पैसा आएगा, इसमें कम होता है, किसमें, थ्री फेज सिस्टम में, ओके। और थ्री फेज सिस्टम क्या हो गया, खत्म हो गया। थ्री फेज में जितना आपको क्वेश्चन मैंने आने वाले हैं बता दिया है, मैंने बताया किस प्रकार क्वेश्चन आते हैं, लाभ नहीं बताए थे तो लाभ आज मैंने पूरा बता दिया और डिटेल में बताया, केवल लिखवाया नहीं है कि आप रट्टा मार लीजिए। चलिए लिखवा भी दे रहे हैं, आप उसको भी लिख सकते हैं, रट्टा मार सकते हैं, लेकिन मैं आपको पूरा समझाया हूं कि क्या क्या इसमें प्रभाव होगा, क्या क्या होगा, ओके। आपसे लिखना हो एग्जाम में तो आप पांच नंबर में आएगा तो ऐसे बढ़ा के लिखेंगे, अगर तीन नंबर में आता है तो कैसे लिखेंगे, तो सब जो लिखे हैं इसमें देखिए, जितना इसमें लिखे हैं ना, इसमें जितना लिखे हैं एक एक दो तीन चार, उसको एक जगह आप लोग लिख लिया कीजिए, ठीक है, एक जगह लिख लेंगे तो ज्यादा बेटर रहेगा वो। चलिए देखिए।
आप चाहे तो अलग अलग जिससे लिखे हैं, आठ पॉइंट आठ पॉइंट जो भी पॉइंट था हमारे पास, उसको आप एक जगह बना के लिख लेंगे तो आपके साठ में हो जाएँगे, ओके? लेकिन अगर क्वेश्चन वो एक नंबर, दो नंबर में आता है तब लिखेंगे। अगर लाभ केवल पूछ दिया पाँच नंबर में तो जैसे बताए हैं वैसे लिखेंगे आप लोग। देखो अब क्या है ना कि पेपर जब देने जा रहे हो ना तो पेपर देते टाइम क्वेश्चन के हिसाब से आंसर लिखा करो। एक तुम खुद एक बात बताओ, पी डबल ई हमको लग रहा है कि लगभग सत्तर अस्सी लेक्चर ले ले रहा है, ठीक है? अस्सी लेक्चर हमारे बी डबल ई में है। अब अस्सी लेक्चर में पर डे मैंने आपको एक घंटा पढ़ाया हुआ है, अस्सी घंटे पढ़ाया हुआ है। एक बात सोचिए, अस्सी घंटे की पढ़ाई आपको सिर्फ़ ढाई घंटे में एक जानवर को बताना है कि मुझे ये आता है, मुझे ये आता है। आप खुद सोचिए, अस्सी घंटे की पढ़ाई जब आप ढाई घंटा में बताएँगे एक जानवर को तो कैसे बताएँगे ताकि एक जानवर सब समझ आए। इसलिए मैं बार बार कह रहा हूं, जो क्वेश्चन पूछा जा रहा है आप उसी के आंसर दीजिए, फालतू बातें उसमें मत लिखा कीजिए, पैसे मत दीजिए, उसमें अपना नंबर, मोबाइल नंबर मत दिया कीजिए। जितना क्वेश्चन में पूछ रहा है उतना ही लिखा कीजिए, ज्यादा अकाट पकाट लिखेंगे तो आप ही को नुकसान होगा उसमें, ओके। इसलिए मैं बार बार यही कह रहा हूं, क्वेश्चन के हिसाब से आंसर लिखा कीजिए। अब ये नहीं क्वेश्चन में पूछे कुछ और और लिख के आ जाए आप कुछ और। इसलिए मैं कुछ क्वेश्चन यहाँ पे कराऊंगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो है मैं आपको पूरा कराऊंगा, यहाँ पर बताऊंगा भी कैसे लिखना है, क्या लिखना है उसमें मैं आपको जरूर बताऊंगा। इसलिए सब बातों को आपको ध्यान में देना पड़ेगा कि आप लोग क्या लिख रहे हैं, ओके। क्वेश्चन पूछ दिया इसमें थ्री फेज सिस्टम। अब थ्री फेज सिस्टम में आपको मैं पांच लेक्चर में पढ़ाया हूं थ्री फेज सिस्टम, और आप पांचों के पांचों लेक्चर उसमें छापने लगे। भाई तीन घंटा तो उसी में चला जाएगा, ढाई घंटे का पेपर होता है। ऐसा नहीं करना है, जो पूछ रहा है उसी को छापिए। अगर क्वेश्चन पूछ रहा है थ्री फेज सिस्टम तो जितना पढ़ा है सब लिखिए, लेकिन उसको शॉर्ट में लिखा कीजिए, ओके। तो क्वेश्चन के हिसाब से आंसर देके आएंगे आप लोग, अपने तरफ से धड़ाधड़ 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 नहीं लिखना है, क्वेश्चन के हिसाब से आंसर लिखेंगे, ओके। चलिए आज के लिए इतना रहने देते हैं, कल पढ़ाएंगे आपको हम पावर सिस्टम, जो पावर सिस्टम पढ़ाए थे, अरे सॉरी वो पावर सिस्टम मतलब हुआ कि जो power hydro power plant, power plant नहीं होते हैं जहां पे इलेक्ट्रिकल पावर जनरेट करते हैं, उसके बारे में ज्यादा नॉलेज नहीं आप में, थोड़ा सा लाइटली है तो आपको मैं बताऊंगा, और इस लाइटली को ध्यान से पढ़िएगा क्योंकि आगे जाएंगे तो एक आपको बुक आएगी पावर प्लांट इंजीनियरिंग की, पूरा किताब ही है इस पे, इसके ऊपर, तो अगर मैं जो बताऊंगा वो समझ जाएंगे तो समझिए कि वो वाला चीज आपके लिए बहुत आसान हो जाएगा, ओके। ठीक है, thank you, आज के लिए इतना, बाय।